Hi mommies and daddies, welcome back to Mom Com India. Formula milk की Wastage को हम कम कैसे करें, ये क्वेश्चन मुझसे काफ़ी पेरेंट्स पूछते हैं क्योंकि Formula Milk काफ़ी एक्सपेंसिव होता है और कई बार आपकी बनाई हुई बॉटल बच्चे नहीं पीते। तो इसी बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का टाइमली नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Now let's get started. एक आइडियल स्टेट में अगर एक मदर को ब्रेस्ट मिल्क आ रहा है तो बच्चे को आप जितना हो सके ब्रेस्ट मिल्क ही पिलाएं, बट काफ़ी मदर्स को ब्रेस्ट मिल्क नहीं आता है, जिस केस में आपके पास एक ही ऑल्टरनेट है, Formula Milk पे स्विच होना एटलीस्ट फर्स्ट ईयर में। उसके बाद आप एनिमल मिल्क भी दे सकते हैं। तो इस फर्स्ट ईयर में जब आप Formula Milk पे स्विच होते हैं और Formula Milk काफ़ी एक्सपेंसिव भी होता है, तो आपको ऐसे लगता है कि इसकी Wastage को हम कैसे मिनिमाइज़ करें और इसकी प्रिपरेशन के टाइम पे हम किन चीज़ों का ध्यान रखें ताकि बच्चे को कोई इन्फेक्शन ना हो जाए। Because अगर फार्मूला को ठीक तरीके से नहीं बनाया जाए या फिर उसको यूज़ ठीक तरीके से नहीं किया जाए तो it can be the biggest source of infection for your babies. तो अब मैं आपसे कुछ गाइडलाइंस शेयर करूंगी जिसका आपको ध्यान रखना है and you can enjoy your first year of parenting with your babies. Details में जाने से पहले मैं एक और रिक्वेस्ट करूंगी कि हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स यानी इंस्टाग्राम और फेसबुक पे हमें ज़रूर फॉलो कीजिए, ये हमारे आईडीज हैं। पहला रूल, फार्मूला बनाने से पहले अपने हाथों को अच्छी तरीके से वॉश कीजिए और उन्हें एक क्लीन टॉवल से ड्राई कीजिए और Formula Milk हमेशा स्टेरिलाइज्ड बॉटल्स में ही बनाइए। दूसरा, हो सके तो फार्मूला फीड को बिल्कुल फ्रेश बनाइए और बेबी को ऑफर कीजिए। अगर बेबी का सलाइवा एक बार फार्मूला फीड को टच कर जाता है तो फिर आप उसको रीयूज़ नहीं कर सकते हैं। कई बार ऐसे होता है कि आपने बच्चे को बॉटल दी और उस टाइम बच्चे को भूख नहीं लगी, स्पेशली इनिशियल मंथ्स में मदर्स के साथ होता है कि उनको हंगर पैटर्न बच्चे का समझ नहीं आ रहा होता है। तो अगर बच्चे ने हल्का सा दूध पी लिया है और अब बॉटल छोड़ दी है क्योंकि उसको अभी भूख नहीं है, तो आप वो फार्मूला डिस्कार्ड कर दीजिए, because अब उसमें वो बैक्टीरिया सिर्फ थ्राइव करेगा, तो it should be discarded. तीसरा है फार्मूला बनाने का तरीका। फार्मूला बनाने के लिए हमेशा बॉइल्ड वाटर ही यूज़ कीजिए। आप सबसे पहले पानी को बॉईल कीजिए, आप 100 डिग्रीज पे पानी को बॉईल करेंगे, उसके बाद उसे आधे घंटे के लिए कूल डाउन होने दीजिए। इस आधे घंटे में पानी का टेम्परेचर 100 डिग्रीज से 70 डिग्रीज पे आ जाएगा। ये जो 70 डिग्री टेम्परेचर है ये परफेक्ट टेम्परेचर है फार्मूला बनाने के लिए। तो अब पैकेट के इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कीजिए और डिपेंडिंग ऑन आप कितने एम एल फार्मूला बना रहे हैं उतने स्कूप्स फार्मूला पाउडर उस पानी में ऐड कीजिए। बॉटल को 10 से 15 सेकंड के लिए शेक कीजिए और आपकी बॉटल रेडी है। बट याद रखिएगा इस टाइम पे जो पानी का टेम्परेचर है वो 70 डिग्री है, तो बच्चे के लिए ये गर्म हो सकता है, तो थोड़ा सा वेट कीजिए ताकि वो और कूल डाउन हो जाए। आइडली एक जो लूक वार्म टेम्परेचर होता है यानी गुनगुना टेम्परेचर होता है वो बच्चे के लिए परफेक्ट होता है ताकि उसका मुंह ना जल जाए। और उसको चेक करने के लिए आप बॉटल से थोड़ा दूध अपने हाथ पे डाल के देख सकते हैं कि टेम्परेचर ठीक है या नहीं। अगर बेबी बिल्कुल वेट नहीं कर पा रहा है तो आप उसी बॉटल को एक ठंडे पानी के ग्लास में रख सकते हैं। जस्ट इंश्योर ये करना है कि वो पानी ढक्कन के अंदर नहीं चले जाए, उससे बॉटल जल्दी कूल हो जाएगी और आप बेबी को ऑफर कर सकते हैं। चौथी गाइडलाइन उन पेरेंट्स के लिए है जिनके पास टाइम कम है, वो बार बार फ्रेश फीड नहीं बना सकते हैं, बॉयल वाटर नहीं कर सकते हैं हर बार। तो ऐसे में आप क्या करें कि आप दिन में एक बार बहुत सारा पानी बॉईल कर लें। जब वो पानी थोड़ा ठंडा हो जाए तो बेबी की स्टेरिलाइज्ड बॉटल में जितना बेबी दूध पीता है उतना पानी आप भर के उन बॉटल्स में रख लीजिए। देखिए, आपको एक अंदाज़ा होगा कि बेबी दिन में चार, पाँच, छः कितनी बॉटल्स लेगा और टिपिकली कितना दूध पीता है हर फीड में। तो आप उतना पानी भरिए और उसके बाद इन बॉटल्स को टाइटली बंद करके अपने फ्रिज की बिल्कुल बैक साइड पे रख दीजिए, जहाँ पे बारी बारी फ्रिज खुलने से टेम्परेचर का फ़र्क ना पड़े और इन बॉटल्स के साथ कोई छेड़खानी भी नहीं करे। अब जब भी आपको फॉर्मूला बनाना है तो आपने एक बॉटल निकाली। अब बॉटल में पानी इस टाइम पे ठंडा है तो पहले इस पानी को आपको एक वार्म टेम्परेचर पे लाना है, जिसके लिए आप बॉटल वार्मर का यूज़ कीजिए। इस पानी को आप बिल्कुल भी माइक्रोवेव करके रीहीट मत कीजिए या गैस पे रीहीट मत कीजिए, because जब आप पानी को रीहीट करेंगे तो उसके अंदर के जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो किल हो जाएंगे। तो एक बॉटल वार्मर के यूज़ से इस पानी को थोड़ा सा वार्म कर लीजिए और फिर पैकेट के इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करके आप अपनी फॉर्मूला फीड को बनाइए और बेबी को दे दीजिए। इस केस में आपको ज़्यादा वेट भी नहीं करना पड़ेगा क्योंकि दूध ऑलरेडी एक ल्यूकवार्म टेम्परेचर पे ही होगा। जस्ट इंश्योर कि आप इसे अच्छी तरीके से शेक कर लें ताकि कोई लम्प्स वगैरह नहीं हो और बेबी को फीड करा दें। बट एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ये जो आपने दिन में एक बार पानी बॉईल किया है इसको आपको 24 आवर्स के बाद डिस्कार्ड कर देना है। 24 आवर्स से ज़्यादा आपको इसे यूज़ नहीं करना है। पांचवी गाइडलाइन में हम उस केस की बात करेंगे जहां आपने एक फ्रेश फॉर्मूला फीड बेबी के लिए बनाई, बट आपने क्लियरली देखा कि बेबी या तो सो गया है या फिर अभी उसको बिल्कुल भूख नहीं है, उसको बॉटल लेनी ही नहीं है और बेबी ने बिल्कुल फॉर्मूला को टच नहीं किया है, बेबी का सलाइवा फॉर्मूला को नहीं लगा है। तो इस केस में आपको इस फीड को फेंकने की ज़रूरत नहीं है। आप इस बॉटल को फ्रिज की बिल्कुल बैक साइड पे जहां टेम्परेचर पाँच डिग्री से कम हो वहां पे स्टोर कर दीजिए एंड अप टू 24 आवर्स में आप इस फीड को यूज़ कर सकते हैं। 24 घंटे के बाद आप इस फीड को यूज़ नहीं कर सकते। जब आप इस फीड को फ्रिज से निकालेंगे तो ये ठंडी होगी, तो इसको गर्म करने के लिए अगेन आप बॉटल वार्मर का यूज़ कीजिए जिससे फीड जो है वो वार्म हो जाएगी। अगेन आपको माइक्रोवेव या गैस का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है रीहीटिंग के लिए। या तो आप बॉटल वार्मर यूज़ कीजिए या फिर एक गर्म पानी के ग्लास में इस बॉटल को रख दीजिए, थोड़ी देर में इसका टेम्परेचर जो है वो ल्यूक वार्म हो जाएगा और आप बेबी को दे पाएंगे। बट अगेन ध्यान रखना कि पानी बॉटल के कैप के अंदर नहीं जाना चाहिए। तो ये तो हो गई प्रिपरेशन और स्टोरेज रिलेटेड गाइडलाइंस। अब दो जनरल गाइडलाइंस का आपको ध्यान रखना है। नंबर वन, जो फॉर्मूला एक बेबी को सूट करता है वो ज़रूरी नहीं है कि दूसरे बेबी को भी सूट करे। So it's a good idea to know कि कौन से फॉर्मूला ब्रांड्स मार्केट में अवेलेबल हैं, बट टू सी कि आपके बेबी को क्या सूट करेगा आपको ट्राइंग एंड टेस्टिंग मेथड he use करना पड़ेगा।
इस मेथड के थ्रू आप बेसिकली ये देख रहे हो कि क्या बेबी इस फॉर्मूला को डाइजेस्ट कर पा रहा है और क्या उसकी ग्रोथ ठीक हो रही है, यानी उसका जो वेट गेन हो रहा है वो ठीक हो रहा है या नहीं। अगर ये दोनों चीज़ें ठीक हो रही हैं, इसका मतलब वो फॉर्मूला आपके बेबी को सूट कर रहा है and you can continue with it और you will have to change it. And last and very important guideline, formula खरीदने से पहले उसके पैकेट पे मैन्युफैक्चरिंग डेट ज़रूर चेक कीजिए। टिपिकली जो फॉर्मूलाज होते हैं उस पर एक्सपायरी इंस्ट्रक्शंस होते हैं कि जैसे ही आप इस फॉर्मूला को खोल लोगे उसके 30 डेज बाद आपको इस पूरे पैकेट को डिस्कार्ड करना है, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि फॉर्मूला कितना बचा है या नहीं। ऐसा मेरे साथ इनिशियल स्टेज में काफ़ी होता था, जब कबीर ज़्यादा ब्रेस्ट मिल्क लेता था और फॉर्मूला कम लेता था तो मेरा काफ़ी फार्मूला पाउडर वेस्ट हो जाता था और बहुत बुरा भी लगता था। But then you can't help it guys, इसके क्लियर इंस्ट्रक्शंस हैं, just to save some money आप इसको 30 डेज से ज़्यादा एक्सटेंड मत कीजिए। अगर आपका पाउडर यूज़ हो गया तो वेरी गुड, अगर आपका पाउडर नहीं यूज़ हुआ एक बार पैक खुलने के बाद विद इन थर्टी डेज तो आप प्लीज़ उसे डिस्कार्ड कर दीजिए। सो गाइज आई होप इस वीडियो ने आपको काफ़ी क्लैरिटी दी होगी। Formula Milk बच्चों को देना एक बहुत ही कॉमन चीज़ है। इनफैक्ट कई बार हॉस्पिटल्स में भी जब मदर को बर्थ के बाद इमीडिएटली फीड नहीं आता है तो डॉक्टर्स ही वहाँ पे बच्चों को टॉप फीड में फॉर्मूला ऑफर कर देते हैं। So there is no harm in giving formula because formula is the best substitute for breast milk instead of anything else. But formula को देते हुए प्रिपरेशन का बहुत ध्यान रखना है। अगर आप फॉर्मूला को डाइल्यूट करने की कोशिश करोगे कि चलो मैं पानी थोड़ा ज़्यादा डाल देती हूँ या फिर मैं पाउडर थोड़ा एक्स्ट्रा डाल देती हूँ, तो वो जो उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू है उसको किल कर देता है। तो आपको फॉर्मूला एग्जैक्ट पैकेट इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंगली बनाना है और जो मैंने गाइडलाइंस बताई उनको ध्यान में रखते हुए बनाना है and you can just enjoy the feeding time with your babies. Thank you for watching this video. Please like कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Bye bye.